नमस्कार दोस्तों, क्या अमेरिकी Air Defense System बेकार साबित हो रहे हैं जो उन्हें इजराइल से iron dome air defence system खरीदना पड़ रहा है? south china sea में चाइना की चुनौतियां कैसे बढ़ती जा रही हैं? टर्की के फाइव प्लस जनरेशन वाले फाइटर जेट की क्या अपडेट है? क्या अमेरिकी सैंक्शंस का मजाक दुनिया भर के देश बना रहे हैं? और क्यों रशिया के एंटी सैटेलाइट डेमोन्स्ट्रेशन से अमेरिका में खलबली मची हुई है? ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दुनिया के सबसे बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम्स का नाम लिया जाए तो उसमें रशिया का S400 और इजराइल के iron dome का नाम जरूर आएगा। इजराइल के इसी iron dome को अमेरिका अब अपने देश में लगवा रहा है। वही अमेरिका जो अब तक दुनिया भर में अपने महंगे patriot और थार्ड Air Defense System को सबसे काबिल बताकर बेच रहा था। इजराइल की राफेल कंपनी व अमेरिकी रेथियोन कंपनी मिलकर iron dome की ऑल अप राउंड फैसिलिटी को अमेरिका में लगाएंगे। Iron dome air defence system 70 kilometre की रेंज तक रॉकेट्स और यहां तक कि 155 mm के आर्टिलरी शेल्स को भी काउंटर करने की काबिलियत रखता है। इस इजरायली सिस्टम का सक्सेस रेट 90% से भी ज्यादा है। यह सिस्टम दिन हो या रात हर तरह के मौसम में काम करता रहता है। अब सवाल उठता है कि जब अमेरिका के पास थार्ड व patriot जैसे Air Defense System मौजूद हैं तो फिर उन्हें इजरायली iron dome की क्या आवश्यकता पड़ गई। दोस्तों, कुछ समय पहले सऊदी अरब की बड़ी रिफाइनरी पर मिसाइल से अटैक हुआ था, जिसमें उस रिफाइनरी को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा था। वहां पर अमेरिकी Air Defense System भी इंस्टॉल्ड थे, लेकिन वो इस अटैक को रोकने में नाकामयाब रहे। ऐसे ही अटैक अमेरिकी सैनिकों को इराक में ईरान की तरफ से झेलने पड़ रहे हैं। ऐसे में फैसला लिया गया कि इन कम दूरी के रॉकेट्स व बेहद कम ऊंचाई पर उड़ने वाली मिसाइल्स के लिए इजरायली iron dome ही बेहतर रहेगा। इसीलिए अमेरिका इजरायली iron dome को न सिर्फ अमेरिकी इलाकों के लिए ले रहा है, बल्कि साथ ही दुनिया भर में फैले अपने मिलिट्री बेसिस पर भी इस इजरायली Air Defense System को तैनात करने की योजना पर काम कर रहा है। भारत में भी काफी सारे एक्सपर्ट्स कम से कम जे एंड के रीजन के लिए इजरायली iron dome खरीदने की बात लगातार कहते आए हैं। अब बात करते हैं चाइना के लिए बढ़ती जा रही चुनौतियों की। लद्दाख में भारतीय फौज की तैयारियों से साफ है कि चाइना किसी भी हालत में भारत को नहीं हरा सकेगा, लेकिन चाइना के लिए समस्या यह है कि उसे दूसरे मोर्चों पर भी टक्कर मिल रही है। ये दूसरे मोर्चे या फ्रंट हैं जापान, ताइवान व अमेरिका। जापान ने चाइना को टक्कर देने के लिए फैसला लिया है कि वह अपने मैगे आइलैंड को एक आर्टिफिशियल एयरक्राफ्ट कैरियर के रूप में बदल देंगे। इस आइलैंड पर जापान व अमेरिका दोनों के ही फाइटर जेट्स व सपोर्ट एयरक्राफ्ट ऑपरेट करेंगे। इसी तरह के आर्टिफिशियल एयरक्राफ्ट कैरियर चाइना भी south china sea में बना रहा है ताकि अमेरिकी नेवी पर कंट्रोल रख सके। जापान अमेरिका से F-35 stealthy fighter jets के ए और बी वेरिएंट खरीद रहा है, जहां F-35A एक नॉर्मल फाइटर जेट की तरह ऑपरेट करते हैं तो वहीं F-35B vertical landing व टेक ऑफ करने की काबिलियत रखते हैं। जापान अपने हेलीकॉप्टर कैरियर्स को भी F-35B के माध्यम से एयरक्राफ्ट कैरियर के रूप में बदल रहा है। वहीं दूसरी तरफ ताइवान, जिसे चाइना पूरी तरह से हड़पने के सपने संजोए बैठा है, उसी ताइवान ने पिछले दिनों एक स्वदेशी माइंस बिछाने वाले नेवल शिप को लॉन्च कर दिया है। वह दूसरे ऐसे ही शिप को बनाने का काम शुरू कर दिया है। जिस तरह से जमीन पर दुश्मन के टैंक्स को आगे बढ़ने से रोकने के लिए एंटी टैंक माइंस को लगा दिया जाता है, उसी तरह ताइवान भी पानी में Chinese Navy के जहाजों को रोकने के लिए समुद्री माइंस बिछा रहा है। चाइना ताइवान के एक आइलैंड को कब्जाने की कोशिश वाली नेवल एक्सरसाइज करने वाला था, तो इसके जवाब में ताइवान ने अपने f16 को उड़ाया, जिनमें अमेरिकी AGM 84 harpoon antiship missiles लगी हुई थी। south china sea में बड़ी संख्या में अमेरिकी जहाजों की मौजूदगी के कारण चाइना को इस कब्जे वाली नेवल एक्सरसाइज को रोकना पड़ा। अब बात करते हैं एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर्स की। फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट की बात करें तो टर्की भी अपना खुद का tfx नाम का फाइव प्लस जनरेशन वाला stealthy fighter jet बना रहा है। इसको तैयार करने की प्रोसेस को काफी तेज कर दिया गया है ताकि 2023 तक इसकी फर्स्ट फ्लाइट करके टर्की दुनिया को दिखा सके कि भले ही उसे F-35 project से बाहर कर दिया गया हो, लेकिन इससे टर्की को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टर्की के द्वारा Russian S four hundred air defence system खरीदने से नाराज होकर अमेरिका ने टर्की को F-35 fighter jet programme से बाहर कर दिया था। टर्की F-35 के काफी सारे पार्ट्स भी बना रहा था। 100 F-35 खरीदने के लिए काफी कुछ एडवांस पेमेंट भी कर रखी थी। टर्की f16 व F-35 के काफी सारे पार्ट्स को मैन्युफैक्चर करता था और इसी से उन्हें हाईटेक डिजाइन के फाइटर जेट्स को समझने का मौका मिला। अमेरिकी फाइटर जेट से सीखी गई इसी एक्सपर्टीज को लागू करके टर्की फिफ्थ जनरेशन का tfx बना रहा है। लेकिन क्या बिना अमेरिका की सहायता के इसे बना पाएंगे? यहां पर बात अटक जाती है। टर्की अपने अटैक हेलीकॉप्टर t129 को भी बड़ी संख्या में Pakistan को बेचना चाहता था, लेकिन अमेरिका ने इसमें लगने वाले इंजन की सप्लाई रोक दी। इसका नतीजा यह हुआ कि अब टर्की के पास एक सुटेबल इंजन मौजूद नहीं है, तो इस अटैक हेलीकॉप्टर को Pakistan को नहीं बेचा जा सका। इसी तरह इंजन, रडार व दूसरे एवियोनिक्स की सप्लाई रोककर अमेरिका टर्की के इस tfx project को भी कभी भी बंद करवा सकता है।
फाइटर जेट से जुड़ी अगली अपडेट भी अमेरिका को झटका या शौक देने वाली है। अमेरिका दुनिया भर के देशों को रशिया से हथियार नहीं खरीदने देने के लिए काटसा एक्ट के तहत सैंक्शंस लगाने की धमकी देता है। ईरान समेत कई देश अमेरिकी प्रतिबंधों के कारण इकोनॉमी के लिहाज से लगभग बर्बाद हो गए, लेकिन अब हालात बदल रहे हैं और काफी सारे देश अमेरिकी सैंक्शंस की परवाह नहीं कर रहे हैं। टर्की और Bharat S four hundred air defence system को अमेरिकी सैंक्शंस की धमकी के बावजूद ले रहे हैं, तो अब इजिप्ट भी 24 रशियन हैवीवेट कैटेगरी के S U thirty five fighter jets को खरीद रहा है। 24 S U thirty five fighter jets की डील 2018 में साइन हुई थी। अमेरिका ने इजिप्ट को काटसा एक्ट का डर दिखाकर इस डील को तोड़ने की पूरी कोशिश की, लेकिन इजिप्ट ने पीछे हटने से इनकार कर दिया। 24 में से 5 एस यू थर्टी फाइव पिछले दिनों इजिप्ट पहुंच चुके हैं और बाकी भी जल्दी ही मिल जाएंगे। वैसे इजिप्ट पहले से ही रशियन हथियारों के रूप में MiG twenty nine M, S three hundred air defence system व ka 52 एलिगेटर जैसे अटैक हेलीकॉप्टर्स को इस्तेमाल कर रहा है। अटैक हेलीकॉप्टर्स की बात करें तो फाइनली स्वदेशी Apache type light attack helicopter को भी लद्दाख में अपनी कैपेबिलिटीज को दिखाने का मौका मिल गया है। यह स्वदेशी अटैक हेलीकॉप्टर हल्के वजन व पावरफुल इंजन होने के कारण आसानी से लद्दाख के ऊंचे पहाड़ों पर ऑपरेट कर सकता है। इन स्वदेशी अपाची हेलीकॉप्टर्स की कीमत भी अमेरिकी apache helicopter के मुकाबले लगभग आधी है। दोस्तों, अब बात करते हैं स्पेस यानी कि अंतरिक्ष की। अमेरिका को चिंता सता रही है कि ना सिर्फ हाइपरसोनिक मिसाइल्स के मामले में अमेरिका रशिया से पिछड़ गया है, बल्कि साथ ही अंतरिक्ष में भी दुश्मन के सैटेलाइट्स को अपने सैटेलाइट्स के माध्यम से डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटीज के मामले में भी अमेरिका पिछड़ रहा है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि 15 जुलाई को रशिया की तरफ से स्पेस में ही दुश्मन के सैटेलाइट्स को डिस्ट्रॉय करने की काबिलियत का प्रदर्शन किया गया है। अगर रशिया ऐसा करता है तो अमेरिकी ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यानी कि उनका जीपीएस बेकार हो जाएगा और फिर अमेरिकी मिसाइल्स अपने सटीक निशाने तक नहीं पहुंच पाएंगी। साथ ही इससे रशिया अमेरिका के हर तरह के लॉन्ग रेंज के कम्युनिकेशन को भी ब्रेक कर सकेगा, जो दूर समुद्र में चल रहे अमेरिकी नेवल जहाजों और एयरक्राफ्ट कैरियर्स के लिए बेहद जरूरी है। दोस्तों, आपकी राय में क्या अब अमेरिकी सैंक्शंस का डर दुनिया भर से खत्म हो चुका है या अभी भी अमेरिका अपने दबदबे को दिखाने की ताकत रखता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। साथ ही यह भी बताएं कि क्या अगली लड़ाई जमीन पर ना होकर अंतरिक्ष या स्पेस में लड़ी जा सकती है। मुझे कमेंट सेक्शन में आपकी राय का इंतजार रहेगा। दोस्तों, ये थी दुनिया भर की कुछ बड़ी defence updates. उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।